चलिए बच्चों देखो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है हमारे पास 39। क्या कह रहा है ये क्वेश्चन, पढ़ो जरा इसको। ये डाइस से है, ठीक है। Two dice, one blue and one grey. दो डाइस है, एक ब्लू है एक grey है, मैटर नहीं करता कैसे कलर का है, दो डाइस है। Are thrown at the same time, और दोनों सेम टाइम पे फेंके जाते हैं। Write down all the possible outcomes, लिखिए सारे possible outcomes. What is the probability that the sum of the two numbers appearing on the top of the dice is, तो बताइए कि probability जो टॉप के ऊपर, ऊपर जो मतलब जब हम पासा फेंकते हैं, ठीक है, दो पासे मतलब डाइस का लूडो में जो डाइस होता है उसको जब हम फेंकेंगे तो टॉप पे जो नंबर आता है उसी को हम कंसीडर करते हैं। जब दो डाइस हम फेंकेंगे तो दोनों का सम जो आ रहा है उसकी probability बतानी है। अब दोनों का सम कब कितना आए, 8 आने की probability बतानी है, 13 आने की probability बतानी है और less than और equal to 12 आने की probability बतानी है, ठीक है। less than और equal to 12 आने की probability हमें बतानी है। चलिए अच्छा क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है। देखो कैसे करेंगे, पहला समझना बहुत जरूरी है कि दो डाइस की जो हमारे आउटकम्स आएंगे वो कैसे आएंगे, कैसे बनेंगे। देखो एक आउटकम हमें पता है, वन डाइस जब हम फेंकते हैं, किसी भी एक डाइस के जो आउटकम होते हैं वो क्या होते हैं, one comma two comma three comma four comma five comma six, यही आउटकम्स निकलते हैं भाई। इससे ज़्यादा तो कोई और नंबर आ नहीं सकता। 7 आ सकता है क्या? नहीं आ सकता, है ना। 8 आ सकता है? नहीं आ सकता, क्योंकि डाइस के अंदर 6 ही नंबर हैं, वही नंबर रिपीट हो सकते हैं, मतलब वही नंबर आ सकते हैं, उससे अलावा कोई आउटकम अगला नहीं आ सकता, ठीक है। अब आप बात कर रहे हैं हम दो डाइस के, तो दो डाइस के अंदर जो कॉम्बिनेशंस बनेंगे हमारे, जो कॉम्बिनेशन बनेंगे वो कॉम्बिनेशन कैसे होंगे? देखो कॉम्बिनेशन कुछ इस तरीके के होंगे कि पहला डाइस में 1 आया मान लो और दूसरे डाइस में भी 1 आया, एक ऐसी probability बन सकती है। और पहले डाइस में 1 आया, दूसरे में 2 आया, पहले में 1 आया और अगले में दूसरे में 3 आया, पहले में 1 दूसरे में 4, पहले में 1 दूसरे में 5, पहले में 1 दूसरे में 6, इस तरीके से एक ये आउटकम बन सकते हैं। और फिर अब पहले में हमने अभी तक कंसीडर किया 1, अब पहले में हम कंसीडर करते हैं 2, और फिर 1 आ सकता है, फिर दो कॉमा दो आ सकता है, दो कॉमा तीन आ सकता है, दो कॉमा चार आ सकता है, दो कॉमा पाँच आ सकता है, दो कॉमा छः आ सकता है। तो इस तरीके से हमारे आउटकम्स निकल के आएंगे जब दो डाइस आप थ्रो करेंगे। तो जब दो डाइस आप थ्रो करेंगे तो यहाँ पे आप देखोगे इस तरीके कॉम्बिनेशन बनाओ तो सिक्स इंटू सिक्स कॉम्बिनेशन बनेंगे, that means thirty six, छत्तीस कॉम्बिनेशन हमारे निकल के आएंगे। 36 कितने आएंगे बेटा? 36 निकल के आएंगे। तो 36 आउटकम्स निकल के आएंगे when we are throwing two dice at the same time.
ठीक है, तो two dice at the same time when we are throwing, तो the outcomes will be 36। Total outcomes कितने आएँगे? 36 आएँगे। चलिए ये बात समझ आ गई आपको, है ना। अब हम देखो probability निकालते हैं। probability हमें क्या निकालनी है, पहला पॉइंट हमारे पास क्या है, पहला पॉइंट निकालना है probability of sum of top, ठीक है, विल बी 8, यानी कि ऊपर के टॉप का जो नंबर्स आएँगे उनका सम कितना आना चाहिए, 8 आना चाहिए। ये हमें ज्ञात करना है। चलो देखो कैसे करेंगे, समझो इसको। ये हमारे कॉम्बिनेशंस हो गए, ये हमारे कॉम्बिनेशंस हो गए 36, 6 इंटू 6 यानी कि 36। ये 36 हमारे वो आउटकम्स हैं जो निकल के आएँगे दो dice को फेंकने पर, ठीक है। अब यहाँ पे अगर गौर से देखो, मैंने एक लाइन बनाई है जिस लाइन के अंदर वो नंबर है, जब वो नंबर आएँगे तो हमारा उनका सम जो आएगा वो 8 आएगा। देखो टू कॉमा सिक्स एट हो गया, तीन और पाँच एट हो गया, चार चार एट हो गया, पाँच तीन आठ, पाँच और तीन आठ हो गया, छः और दो आठ हो गया, एट हो गया। इनके अलावा कोई भी आउटकम ऐसा नहीं है जिनका सम 8 हो। इनके अलावा कोई भी आउटकम हमारे पास ऐसा नहीं होगा जिनका सम 8 हो। तो हमारे पास देखोगे तो पॉसिबल आउटकम क्या निकल के आए, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे देखेंगे तो पॉसिबल हमारे पास जो फेवरेबल आउटकम निकल के आए वो कौन से निकल के आए, दो कॉमा छः, ठीक है, तीन कॉमा पाँच और चार कॉमा चार, पाँच कॉमा तीन। These are the favourable outcomes, ठीक है। कौन से आ गए हमारे पास फेवरेबल आउटकम, ये पाँच निकल के आ गए, पाँच है। तो पहले पॉइंट के लिए हम बात करें probability ऑफ 8, सम 8 सम के लिए हम बात कर रहे थे, तो फेवरेबल आउटकम्स आप लिख के आ सकते हो बराबर ये ये ये, ठीक है। और फिर total number of favourable outcome लिख देंगे, total number of favourable outcome is equal to 5। कितने आ गए बेटा, 5 निकल के आ गए, है ना। कितने आ जाएँगे, 5 निकल के हमारे आ जाएँगे फेवरेबल आउटकम। बात समझ आ गई, ठीक है। और हमारे पास टोटल नंबर ऑफ आउटकम क्या है, आप probability देख लो, probability ऑफ 8 विल बी क्या आएगी, 5 upon number of favourable outcome upon total number of outcome. Total number of outcome कितने होंगे, 36 होंगे। तो probability कितनी निकल के आ गई, फाइव अपॉन थर्टी सिक्स। क्या निकल के आ गई, फाइव अपॉन थर्टी सिक्स।
Favourable outcome upon total outcome. पाँच बटे छत्तीस हमारे पास probability निकल के आ गई। अब देखो पाँच बटे छत्तीस हमारा किसी एक में ही मैच कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी में मैच कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही आंसर हो गया देखा जाए तो। बाकी का और भी देखो दो पॉइंट दिए गए हैं, उन दोनों की भी हम निकालेंगे। तो उन दोनों के निकालने के लिए देखो अगली बात चलते हैं। सेकंड पॉइंट, सेकंड पॉइंट क्या दिया गया है? सेकंड पॉइंट दिया गया है थर्टीन। सम क्या हो? Sum will be thirteen. Probability sum of top number will be thirteen, यानी ऊपर वाले हमारे जो टॉप पे जो नंबर आए उनका सम थर्टीन हो। अब मुझे देखकर बताओ इस किसी भी कॉम्बिनेशन के अंदर क्या थर्टीन किसी का सम हो सकता है? देख के बताओ जल्दी से। इसमें आपको कहीं भी थर्टीन दिख रहा है? देखो मैक्सिमम मुझे बारह दिख रहा है। जब छः और छः मिलके आएंगे तो बारह बनेगा। कितना बनेगा? बारह बनेगा, और यही मैक्सिमम है, इससे ज़्यादा तो है ही नहीं। तो थर्टीन तो यहाँ पे बन ही नहीं रहा। जब थर्टीन बन नहीं रहा है that means क्या हो गया? फेवरेबल आउटकम हो गए जीरो। तो हमारे फेवरेबल आउटकम क्या हो जाएंगे? Outcomes upon total outcomes, total number of outcomes. तो फेवरेबल आउटकम क्या हो गए? जीरो। क्या होगा बेटा? Zero upon total thirty six. तो क्या निकल के आ गई probability? जीरो। probability क्या निकल के आई हमारी? जीरो। सेकंड ऑप्शन हो गया जीरो, राइट, पहला राइट हो गया, है ना। अब बात करते हैं थर्ड पॉइंट की। थर्ड पॉइंट क्या कह रहा है देखो, थर्ड पॉइंट कह रहा है हमसे probability of sum of top number will be less than और equal to twelve. ठीक है, क्या कह रहा है? Probability sum of top number will be less than, less than और equal to, और equal to twelve, यानी छोटा हो और बराबर हो ट्वेल्व के, ऐसा नंबर खोजो। हमारे टॉप पे ऐसा कॉम्बिनेशन देखो तो देखो वन और वन टू less than है ट्वेल्व से, वन टू थ्री हो गया less than है ट्वेल्व से, ये फोर हो गया, ये फाइव हो गया, सिक्स हो गया, सेवन हो गया, सभी less than है ट्वेल्व से। यहाँ मैक्सिमम नंबर क्या मिल रहा था हमें? बारह मिल रहा था, जो कि यहाँ पे दिख रहा है। ठीक है, ट्वेल्व मिल रहा था। अब बाकी के सारे नंबर कैसे हैं? सारे के सारे छोटे हैं, किससे? ट्वेल्व से। सारे के सारे कैसे हैं हमारे? छोटे हैं ट्वेल्व से, है ना। तो ये सारे छोटे होंगे, तो that means कि all thirty six possible numbers are less than और equal to हमारी ट्वेल्व है, less than और equal to twelve है ऑल फेवरेबल आउटकम्स। ठीक है, तो फेवरेबल आउटकम क्या निकल आए हमारे पास यहाँ पे?
Favourable outcome upon total outcome, total number of outcomes. Favourable outcome कितने? 36। टोटल नंबर कितने? 36। 36 से वन, वन टाइम कट गए 36, ठीक है, तो probability will come 1, probability क्या आ गई? एक आ गई, ठीक है। तो ये तो श्योर इवेंट हो गया हमारा भाई, क्या हो गया? श्योर इवेंट हो गया। दैट मीन्स कि ऐसी घटना तो घटनी ही घटनी है, ठीक है। ऐसा कभी भी नहीं हो सकता कि आप दो dice को थ्रो करो और उनके दोनों टॉप पे आने वाले नंबर की जो सम हो वो 12 और less than 12 से कम ना आए, ऐसा हो ही नहीं सकता, है ना, ऐसा हो ही नहीं सकता। दैट मीन्स हमारी तीनों ही आंसर मैच कर गए। देखो पहला आंसर, दूसरा आंसर और तीसरा आंसर तीनों मैच कर गए, तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया हमारा? राइट आंसर हो गया, ठीक है। It's clear, simple and clear question. चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करेंगे।